2024 में लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं और इन लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए हर एक राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी को बड़ी-बड़ी चुनौती देता हुआ नजर आ रहा है। अब सपा प्रमुख akhilesh yadav ने एक और बड़ा ऐलान कर दिया है pallavi patel के साथ मिलकर। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। दरअसल आपको बता दें कि आगामी लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए सपा प्रमुख akhilesh yadav पहले ही ये इशारा दे चुके हैं कि वह लोकसभा चुनाव अपना दल कमेरावादी के साथ मिलकर ही लड़ेंगे, लेकिन अब यहां पर समाजवादी पार्टी की तरफ से घोषणा भी कर दी गई है। जी हां, आपको बता दें कि अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव में अपना दल कमेरावादी के साथ उनकी पार्टी का गठबंधन जारी रहेगा और उन्होंने आश्वासन दिया है कि उसे पूरा सम्मान दिया जाएगा। लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में अपना दल कमेरावादी के स्थापना दिवस के मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में akhilesh yadav पहुंचे और कहा कि दोनों पार्टियों का एक ही लक्ष्य है, हम एक साथ आए हैं। अगर गठबंधन ऐसे ही चलता रहा तो आने वाले समय में बदलाव होना तय है। हमें जो कुछ भी विरासत में मिला है उसे आने वाली पीढ़ी तक पहुंचाना है और उसे बेहतर और मजबूत बनाना हमारी जिम्मेदारी है। akhilesh yadav का कहना रहा कि 2024 का लोकसभा चुनाव साथ मिलकर लड़ेंगे और आप लोग जिस विश्वास के साथ हमारे साथ आए हैं हम उसका पूरा ही सम्मान करेंगे। इस तरह से akhilesh yadav ने साफ तौर पर अपनी बात रखी। इतना ही नहीं, जातिगत जनगणना कराने को लेकर भी उन्होंने दावा किया है। अखिलेश का कहना रहा कि सपा संस्थापक मुलायम सिंह यादव और अपना दल के संस्थापक सोनेलाल पटेल ने गरीबों, दलितों, पिछड़ों और अल्पसंख्यकों को जगाने का काम किया और उनके लिए संघर्ष किया। हमें दोनों नेताओं के द्वारा दिखाए गए संघर्ष के रास्ते पर आगे बढ़ना है। जो लोग आज सत्ता में हैं वे पीडीए यानी कि पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक की ताकत को नहीं जानते। आरोप भी लगाया कि 2022 के चुनाव में हारने के बावजूद बीजेपी धोखे से सत्ता में बनी रही है। वहीं दूसरी ही तरफ pallavi patel का कहना रहा कि अपना दल को व्यवस्था परिवर्तन की लड़ाई को तेजी से आगे बढ़ाने की जरूरत है। अपना दल की स्थापना अपना दल कमेरावादी अध्यक्ष कृष्णा पटेल के पति और केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल के पिता सोनेलाल पटेल ने 4 नवंबर 1995 में की थी। अब देखा जाए तो यहाँ पर इस गठबंधन को लेकर ये बातें साफ तौर पर कह दी गई हैं। देखना यहाँ पर यही दिलचस्प होगा कि आखिरकार pallavi patel और अखि-, अ, akhilesh yadav मिलकर 2024 में किस तरह से सफलता हासिल करते हैं, क्योंकि आपको मालूम हो कि 2022 के यूपी के विधानसभा चुनाव में देखा गया कि सिराथू से उन्होंने पूर्व डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को भी हरा दिया था। देखते हैं कि आखिरकार सिराथू सीट से विधायिका pallavi patel यहां पर जो दावा कर रही हैं, क्या इस दावे में वह सफल हो पाएंगी या फिर नहीं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।